Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस वीडियो में हम 25 जुलाई 2023 के सभी Current Affairs को एक एक करके यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, पांचवा हेलीकॉप्टर एवं लघु विमान शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो पांचवा हेलीकॉप्टर एवं लघु विमान शिखर सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश के खजुराहो में किया जाने वाला है। आयोजन कब किया जाएगा? तो देखिए, इसका आयोजन आज मतलब 25 जुलाई 2023 को मध्य प्रदेश के खजुराहो में किया जाएगा। यहाँ पर आपको ये भी याद रखना चाहिए कि हेलीकॉप्टर एवं लघु विमान शिखर सम्मेलन का ये पांचवां संस्करण होने वाला है। देखिए, भारत की ministry of civil aviation, Madhya Pradesh सरकार, पवन हंस लिमिटेड और federation of Indian chambers of commerce and industries के द्वारा संयुक्त रूप से इस कार्यक्रम का आयोजन किया जाने वाला है। एमपी के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और union civil aviation and steel minister Jyotiraditya Scindia इस शिखर सम्मेलन का इनॉग्रेशन करने वाले हैं। तो पांचवें हेलीकॉप्टर और लघु विमान शिखर सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश के खजुराहो में किया जाएगा। भारत के देखिए दूर दराज के जो पहाड़ी इलाके हैं वहां तक उड़ान पहुंचाई जा सके और भारत में उड़ान का दायरा बढ़ाया जा सके, इस उद्देश्य से इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है मध्य प्रदेश के खजुराहो में। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या crazy GK trick application से Download कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs pdf में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार ज़रूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड देखिए, 28 जुलाई को सेमिकॉन इंडिया 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया जाएगा? तो सेमिकॉन इंडिया 2023 जिसका आयोजन गुजरात के गांधीनगर में किया जा रहा है, इसका इनॉग्रेशन भारत के पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किया जाएगा। आयोजन 28 जुलाई 2023 को गुजरात के गांधीनगर में किया जाएगा। अब देखिए बात आती है कि सेमिकॉन इंडिया है क्या? तो देखिए ये सेमीकंडक्टर की प्रदर्शनी है फ्रेंड्स। इसका उद्देश्य भारत में सेमीकंडक्टर निर्माण प्रक्रिया के बारे में जानकारी देना है। प्रदर्शनी में सेमीकंडक्टर के निर्माण के क्षेत्र में हुई प्रगति के बारे में जानकारी दी जाएगी। इस प्रदर्शनी में इंजीनियरिंग या फिर अन्य सब्जेक्ट के जो स्टूडेंट हैं वो सेमीकंडक्टर निर्माण के बारे में जान सकते हैं। सेमीकंडक्टर क्षेत्र की अग्रणी कंपनियां सेमिकॉन इंडिया 2023 में गुजरात के गांधीनगर में भाग लेने वाली है। 2023 में इस वार्षिक वैश्विक शिखर सम्मेलन का यह दूसरा संस्करण होने वाला है। आयोजन गुजरात के गांधीनगर में किया जाएगा और इसका इनॉग्रेशन भारत के पीएम नरेंद्र मोदी करने वाले हैं।
आगे आते हैं, हाल ही में किस भारतीय जोड़ी ने कोरिया ओपन 2023 का खिताब अपने नाम किया है? देखिए, पहले प्रतियोगिता की बात करते हैं, चैंपियनशिप की बात करते हैं कि ये किससे संबंधित है। तो कोरिया ओपन बैडमिंटन की चैंपियनशिप है, बैडमिंटन की चैंपियनशिप है। 2023 में इसका जो खिताब है वो सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने अपने नाम किया है। आंसर सी हो जाएगा। भारतीय शटलर सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने 2023 में कोरिया ओपन का पुरुष युगल का खिताब अपने नाम किया है। इन्होंने देखिए फाइनल में फजर अल्फियान और मोहम्मद रियान की जोड़ी को हराकर इस खिताब पर कब्जा किया है। अब इसी प्रतियोगिता में अगर पुरुष एकल की बात करें तो ये एंडर्स एंटोनसेन ने जीता है, जो कि डेनमार्क के खिलाड़ी है। इन्होंने फाइनल में सिंगापुर के लोह किन यू को हराकर कोरिया ओपन 2023 में मेंस सिंगल का खिताब अपने नाम किया है। कोरिया ओपन में विमेंस सिंगल की बात करें तो इसका खिताब दक्षिण कोरिया की सी यंग ने अपने नाम किया है। इन्होंने फाइनल में ताइवान की ताई त्यू यिंग को हराकर इस खिताब पर कब्जा किया है। तो यहाँ पर मैंने आपको कोरिया ओपन में मेंस सिंगल और वुमेन सिंगल के विनर भी बता दिए हैं। कोरिया ओपन में मेंस डबल का जो खिताब है वो भारतीय जोड़ी सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने अपने नाम किया है। हाल ही में कौन अमेरिकी नौसेना का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बनी है? तो अमेरिकी नौसेना की सदस्य एडमिरल लीसा फ्रेचेंटी हाल ही में अमेरिकी नौसेना का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बन गई है। आंसर ए हो जाएगा। आप यहाँ पर इमेज देख सकते हैं, ये लीसा फ्रेचेंटी है जो कि अमेरिकी नौसेना की सदस्य है। हाल ही में ये अमेरिकी नौसेना का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बन गई है। इन्हें देखिए अमेरिकी नौसेना में 1985 में शामिल किया गया था और वर्तमान में ये अमेरिकी नौसेना संचालक के उप प्रमुख के रूप में कार्यरत थी और अब ये अमेरिकी नौसेना का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बन गई है। आगे आते हैं, कौन सा राज्य भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना का नेतृत्व करेगा? तो भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना का शुभारंभ भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में किया गया है। यहाँ पर कैनबिस का मतलब भांग से है, याद रखिएगा। भांग जो कि एक नशीला पदार्थ है, भारत में पहली बार इससे बनने वाली दवाओं से भारत में कैंसर, डायबिटीज, मिर्गी जैसी अलग-अलग बीमारियों का उपचार किया जा सकेगा। तो इस तरह से कैनबिस मेडिसिन परियोजना भारत में पहली बार जम्मू कश्मीर राज्य में स्थापित की गई है। ओके, यहाँ तक कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। आज की कंट्री इन news में हम ऑस्ट्रिया को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि यूरोप महाद्वीप का एक देश है। देखिए, इसकी कैपिटल वीना है, यहाँ की ऑफिशियल मुद्रा है यूरो।
यहाँ के प्रेसिडेंट के पद पर अलेक्जेंडर वॉन डेर बेलन है। पड़ोसी देशों की बात करें तो Slovakia, Hungary, Slovenia, Italy, Switzerland, Germany और चेक रिपब्लिक, ये सभी ऑस्ट्रिया के पड़ोसी देश हैं। प्रथम विश्व युद्ध में देखिए ऑस्ट्रिया और हंगरी ने मिलकर सर्बिया के खिलाफ जंग का ऐलान किया था। हिटलर, जो कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जन्मदाता माना जाता है, इसका जन्म 1889 में ऑस्ट्रिया में ही हुआ था। 1913 में ये आगे चलकर जर्मनी चला गया था। डेन्यूब नदी ऑस्ट्रिया की सबसे बड़ी नदी है और ऑस्ट्रिया का सबसे ऊंचा पर्वत ग्रास ग्लोकनर है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा कैपिटल पूछी जाती है क्योंकि काफ़ी सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के मुख्यालय ऑस्ट्रिया की कैपिटल वीना में स्थित है। तो ऑस्ट्रिया से रिलेटेड छोटे-छोटे फैक्ट को यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है। आगे आ जाइए। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में वर्ल्ड कॉइन नामक क्रिप्टो करेंसी प्रोजेक्ट किसने लॉन्च किया है? तो वर्ल्ड कॉइन नामक क्रिप्टो करेंसी प्रोजेक्ट को सैम ऑल्टमैन के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब ये है कौन? तो देखिए, ओपन एआई के सीईओ सैम ऑल्टमैन ने वर्ल्ड कॉइन नामक एक क्रिप्टो करेंसी प्रोजेक्ट को हाल ही में लॉन्च किया है। अब देखिए, इस क्रिप्टो करेंसी की विशेषता फ्रेंड्स ये है कि इसकी वर्ल्ड आईडी को केवल मनुष्य ही प्राप्त कर सकते हैं। मतलब जो भी इस क्रिप्टो करेंसी को खरीदना चाहता है उसके आंखों का रेटिना लिया जाएगा, कॉर्निया का डिजिटल प्रिंट लिया जाएगा और उसके माध्यम से उसे क्रिप्टो करेंसी दी जाएगी। मतलब ये पहचान की जाएगी कि जो क्रिप्टो करेंसी खरीद रहा है वो रोबोट ना होकर केवल इंसान हो और इंसान ही इस क्रिप्टो आईडी को प्राप्त कर सकता है। तो इस तरह से वर्ल्ड कॉइन नामक जो क्रिप्टो करेंसी प्रोजेक्ट है ये ओपन एआई के सीईओ सैम ऑल्टमैन के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो यहाँ पर आपको सभी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको पहले ही दे दी। अब देखिए, इसके बीटा वर्जन में 20 लाख यूजर्स शामिल हुए हैं। 24 जुलाई को इसे लॉन्च किया गया था। आगे आ जाइए, सिंगापुर का डी एस एस ए आर उपग्रह किस संगठन के द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो इस उपग्रह को जो कि सिंगापुर का है, ये भारत के इसरो के द्वारा लॉन्च किया जाने वाला है। भारत का इसरो देखिए, सिंगापुर के D S S A R उपग्रह के साथ साथ छह अलग अलग उपग्रह को P S L V C fifty six के माध्यम से इसरो के श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च करने वाला है। तो ये लॉन्चिंग 30 जुलाई को होने वाली है। सात उपग्रह में से एक D S S A R Singapore का उपग्रह है। इस उपग्रह को देखिए, सिंगापुर की रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी एजेंसी और सिंगापुर के ही एस टी इंजीनियरिंग के बीच साझेदारी के माध्यम से विकसित किया गया है। एस टी इंजीनियरिंग अपने जो कमर्शियल ग्राहक हैं उन्हें मल्टी मॉडल एवं उच्च गुणवत्ता वाली तस्वीरें और भू स्थानिक सेवाएं उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से इस उपग्रह का उपयोग करने वाला है। तो सिंगापुर के D S S A R उपग्रह को भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी इसरो के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। किस सैटेलाइट के माध्यम से लॉन्च किया जाएगा ये भी याद रखिएगा। तो ये है P S L V C fifty six. दोनों ही इंपॉर्टेंट इफेक्ट याद रखिएगा।
आगे आइए, इमर्जिंग एशिया कप 2023 फाइनल किस देश ने जीता है? तो ये हमारे लिए थोड़ा सा निराशाजनक था। इमर्जिंग एशिया कप 2023 का फाइनल पाकिस्तान की टीम ने अपने नाम किया है। पाकिस्तान की ए टीम ने देखिए भारत की ए टीम को इस फाइनल में हराकर इमर्जिंग एशिया कप 2023 का फाइनल अपने नाम किया है। इसका आयोजन 2023 में श्रीलंका में किया गया था और टोटल आठ टीमों ने इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट किया था। फाइनल मुकाबला श्रीलंका के कोलंबो में खेला गया, जिसमें भारत की ए टीम को पाकिस्तान की ए टीम ने 128 रनों से हराया है और 128 रनों से हराकर पाकिस्तान की ए टीम ने इमर्जिंग एशिया कप 2023 का खिताब जीत लिया है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, आंध्र प्रदेश के किस जिले में 108 फीट ऊंची श्री राम की प्रतिमा स्थापित की जाएगी? तो आंध्र प्रदेश के कुरनूल जिले में देखिए श्री राम की 108 फीट ऊंची प्रतिमा को स्थापित किया जाएगा। हाल ही में भारत के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आंध्र प्रदेश के कुरनूल जिले में तुंगभद्रा नदी के किनारे इस प्रतिमा की आधारशिला रखी है। तो ये प्रतिमा आंध्र प्रदेश के कुरनूल जिले में तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थापित की जाएगी। इस प्रतिमा के निर्माण का खर्च लगभग 500 करोड़ रुपए होने वाला है और इस प्रतिमा को स्थापित किए जाने का उद्देश्य वैष्णव परंपरा को भारत और दुनिया भर में प्रसारित करना है। तो 108 फीट ऊंची श्री राम जी की प्रतिमा को आंध्र प्रदेश के कुरनूल जिले में स्थापित किया जाएगा। इसके बाद आज के Current Affairs का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए, किस फार्मूला वन टीम ने लगातार 12 ग्रैंड प्रिक्स से जीतने का रिकॉर्ड बनाया है? देखिए ग्रैंड प्रिक्स प्रतियोगिता की बात करें तो ये मोटर रेसिंग इवेंट है फ्रेंड्स। लगातार 12 बार 12 ग्रैंड प्रिक्स से जीतने का रिकॉर्ड रेड बुल ने अपने नाम किया है। रेड बुल ने लगातार फार्मूला वन के 12 ग्रैंड प्रिक्स से जीतने का रिकॉर्ड बनाया है। इसके पहले ये जो रिकॉर्ड था 35 साल पहले मैक लॉरेन ने बनाया था, जिन्होंने 1988 में लगातार 11 रेस अपने नाम की थी और अब इस रिकॉर्ड को 12 रेस जीतकर रेड बुल ने तोड़ा है। रेड बुल के ड्राइवर मैक्स वेस्टेपन ने देखिए हाल ही में हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स को अपने नाम किया था। यह उनकी लगातार जीत है और क्योंकि ये रेड बुल के ड्राइवर थे तो ये रेड बुल की लगातार बारहवीं जीत है। तो इस तरह से 12 ग्रैंड प्रिक्स से जीतने का रिकॉर्ड रेड बुल ने अपने नाम किया है। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 25 जुलाई के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आज की फैक्ट शीट में देखिए हम वर्ल्ड के लार्जेस्ट, स्मॉलेस्ट, लॉन्गेस्ट और टॉलेस्ट चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। पहला देखिए, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है क्षेत्रफल की दृष्टि से। सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया है। सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है और सबसे गहरा महासागर भी प्रशांत महासागर है।
सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल के मामले में रूस है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश वर्तमान में चाइना है। आगे आइए, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला देश वर्तमान में अंटार्कटिका है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश सिंगापुर है। सर्वाधिक सीमाओं वाला देश वर्तमान में चीन है, जो कि चौदह देशों के साथ सीमा साझा करता है। सबसे बड़े द्वीप की बात करें तो ये ग्रीनलैंड है, जो कि उत्तरी अमेरिकी महाद्वीप में स्थित है। तो फैक्ट शीट में आज हमने केवल 10 पॉइंट डिस्कस किए हैं। आगे के पॉइंट हम कल की फैक्ट शीट में डिस्कस करेंगे। इसके बाद लास्ट डे के सेशन में जो हमने Current Affairs डिस्कस किए थे उनको हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। टेलीमानस हेल्पलाइन किससे संबंधित है? तो टेलीमानस हेल्पलाइन मानसिक स्वास्थ्य हेल्पलाइन है। पचपनवीं युवा संसद प्रतियोगिता के पुरस्कार वितरण किसके द्वारा किए गए? तो ये अर्जुन राम मेघवाल के द्वारा किए गए हैं। आईसीसी द्वारा वर्ल्ड कप 2023 के लिए शाहरुख खान को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। प्रतिवर्ष आयकर दिवस 24 जुलाई को मनाया जाता है। 500वें अंतर्राष्ट्रीय मैच में शतक बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज विराट कोहली बन गए हैं। जापान ने किस देश के साथ हाल ही में सेमीकंडक्टर पारिस्थितिकी तंत्र के विकास के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो ये देश है इंडिया। हाल ही में एज द व्हील टर्न्स नामक पुस्तक का अनावरण वेंकैया नायडू के द्वारा किया गया है। हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग में भारत को निन्यानवे स्थान पर रखा गया है। ब्रिटिश प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार मोक्ष रॉय को दिया गया है। सबसे लास्ट है, किसे इंडोनेशिया में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया? तो हाल ही में इंडोनेशिया में भारत के राजदूत संदीप चक्रवर्ती को नियुक्त किया गया है। तो ये सभी ऐसे Current Affairs है जो कि हमने लास्ट डे के सेशन में डिस्कस किए थे। अब आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है, मुद्रा राक्षस पुस्तक के लेखक कौन हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कमेंट में जरूर बताइएगा कि मुद्रा राक्षस पुस्तक किसने लिखी है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GK Trick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के Current Affairs में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।